11 अगस्त 2021 को 12,460 शिक्षक भर्ती में हाई कोर्ट में जो मामला पेंडिंग है उसका अंत होने की 100 प्रतिशत संभावनाएँ हैं और उम्मीद है उस दिन आदेश रिजर्व होने की। तो इसके लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं ज़ीरो जनपद की तरफ से, इक्यावन जनपद की तरफ से, सरकार की तरफ से, क्योंकि जो सरकार का यहाँ पर अप्लीकेशन रहने वाला है वो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। और सरकार 11 अगस्त को कोर्ट में जज महोदय के सामने सबमिट करेगी अपने बातों को एजी सर के साथ कि वह ज़ीरो जनपद को शामिल करते हुए किस आधार पर इस भर्ती को करने वाली है। ये चीज़ें वहाँ पर स्पष्ट हो जाएंगी 11 अगस्त को। उससे पहले भी अगर कोई सूचना प्राप्त होती है तो आपके साथ ज़रूर शेयर कर दी जाएगी। फ़िलहाल यहाँ पर बहुत सारे लोग इधर उधर की बातें कर रहे हैं, बहकाने की कोशिश कर रहे हैं लोगों को कि वह किसी भी प्रकार से किसी का किसी तरह से कोई भी सहयोग ना करे, कोई भी। तो इस तरह के आपको बहकावे में नहीं आना है, क्योंकि जल्द ही यहाँ पर 12,460 शिक्षक भर्ती की जो रिक्त सीटें हैं वो भरने वाली हैं। और अगर सब कुछ सही समय पर सही तरीके से होता है तो उम्मीद है इसी वर्ष 12,460 शिक्षक भर्ती में सभी रिक्त सीटों को भरकर जो भी छात्र बचे हुए हैं, अपनी नियुक्ति का इंतज़ार कर रहे हैं, उनको नियुक्ति अवश्य मिल जाएगी, ऐसी भी सूचनाएं हैं। तो बहुत सारे लोगों के माध्यम से ये भी कहा जाएगा कि ये चैनल गलत है और बहलाने का, गलत राह दिखाने का है, लेकिन जो लोग लगातार चैनल को फॉलो कर रहे हैं वो जानते हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती की हर एक अपडेट चैनल शुरू से देता आ रहा है। आपको जिसको भी चैनल पर विश्वास है वो लगातार चैनल पर अपने विश्वास को बनाए रखें, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करते रहें अपने साथियों के साथ।